वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें jansatta.com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
कौन है आशा सिंह जो बीजेपी के लिए बनी चुनौती? क्या पंकज गुप्ता की हैट्रिक पर ब्रेक लगाएंगी आशा? उन्नाव में आशा सिंह क्या बदलेंगी इतिहास? उन्नाव सदर सीट कांग्रेस के टिकट पर उन्नाव दुष्कर्म पीड़िता की मां आशा सिंह यहां मैदान में हैं। प्रियंका गांधी ने आशा को जिताने के लिए पूरी ताकत झोंक दी है। चुनावी राजनीति में पहली बार कदम रख रही आशा सिंह इस मुकाबले को महिला सम्मान की लड़ाई बना चुकी हैं। आशा सिंह 2017 उन्नाव रेप की घटना की पीड़िता की मां है। वो ठाकुर समुदाय से ताल्लुक रखती हैं। उनका एक बेटा और 4 बेटियां हैं। पति की मौत के बाद से आशा मुख्य रूप से कृषि पर निर्भर रही हैं। उनके पति का परिवार ठाकुर समुदाय से है। सामूहिक दुष्कर्म कांड के बाद उन्हें करीब 2.5 करोड़ रुपए की आर्थिक मदद और दिल्ली में एक फ्लैट दिया गया था। अदालती मुकदमों के चलते अब परिवार ज्यादातर दिल्ली में ही रहता है। हालांकि वो उन्नाव के संपर्क में है और समय समय पर अपने मूल स्थान का दौरा करती रहती हैं। आशा सिंह को भारतीय जनता पार्टी के मौजूदा विधायक पंकज गुप्ता से कड़ी चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। आशा सिंह लोगों की सहानुभूति के दम पर चुनावी हुंकार भर रही हैं। प्रियंका गांधी आशा सिंह के लिए रोड शो से लेकर जमीनी स्तर तक की मेहनत कर रही हैं। पिछले 2 चुनावों से बीजेपी के पास रही उन्नाव सदर सीट कभी सपा का गढ़ मानी जाती थी, लेकिन 2014 के उपचुनाव में तत्कालीन विधायक दीपक कुमार के निधन के बाद उनकी पत्नी मनीषा दीपक बीजेपी के पंकज गुप्ता से हार गई थी। इसके बाद फिर 2017 में भी पंकज गुप्ता ने ही जीत हासिल की थी। इस बार भी बीजेपी ने पंकज गुप्ता को ही टिकट दिया है। सपा ने डॉक्टर अभिनव कुमार को अपना प्रत्याशी बनाया। कांग्रेस ने उन्नाव पीड़िता की मां आशा सिंह को टिकट दिया है। बसपा से देवेंद्र सिंह और आम आदमी पार्टी से युवराज सिंह मैदान में हैं।
उन्नाव सदर विधानसभा सीट का रिकॉर्ड रहा है कि अब तक कोई भी उम्मीदवार लगातार यहां से 3 बार जीत हासिल नहीं कर पाया। इस बार पंकज गुप्ता के सामने ये तिलिस्म तोड़ने की चुनौती होगी। उन्नाव सदर विधानसभा सीट के सामाजिक समीकरणों की बात करें तो इस विधानसभा क्षेत्र में अन्य पिछड़ा वर्ग के मतदाताओं की तादाद ज्यादा है। अनुसूचित जाति के मतदाता भी उन्नाव सदर विधानसभा सीट का चुनाव परिणाम निर्धारित करने में निर्णायक भूमिका निभाते हैं। खैर, इस बार समीकरण और तस्वीर बिल्कुल बदली हुई है। देखना दिलचस्प रहेगा जनता जीत का ताज किसे पहनाती है। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए jansatta.com।